नमस्कार दोस्तों, PL TRICKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस क्लास में UPSSSC VDO exam 2023 के लिए सामान्य जानकारी के चैप्टर वाइज क्वेश्चंस की क्लास को लेकर आया हूं। और इस क्लास के अंतर्गत हम लोग आधुनिक इतिहास के 50 महत्वपूर्ण चैप्टर वाइज क्वेश्चंस को इस क्लास में सॉल्व करेंगे। दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। दोस्तों आइए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 201 से। क्वेश्चन नंबर 201 है, ब्रिटिश भारत की पहली पूर्ण आधुनिक समकालिक जनगणना किस सन में आयोजित की गई थी? तो यहाँ पर दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपको देना है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अठारह सौ इक्यासी में आयोजित की गई थी। ब्रिटिश भारत की पहली पूर्ण आधुनिक समकालिक जनगणना अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में आयोजित की गई थी। जबकि जनगणना की शुरुआत की यदि हम बात करें तो अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में शुरू हुई। वर्ष अठारह सौ इक्यासी में जनगणना आयुक्त डब्ल्यू डब्ल्यू प्लाडेन थे। स्वतंत्र भारत की पहली जनगणना उन्नीस सौ इक्यावन, ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में संपन्न हुई, जिसके जनगणना आयुक्त आर ए गोपाला स्वामी थे। महत्वपूर्ण जानकारी है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो सौ दो है, ईस्ट इंडिया कंपनी के निम्नलिखित गवर्नर जनरलों में से किसने सबसे विवादास्पद नीति पेश की थी जिसे व्यपगत सिद्धांत कहा जाता है? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा ऑप्शन सी, लॉर्ड डलहौजी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला है दो सौ तीन, बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option B, Lord Warren Hastings सही जवाब बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो सौ चार है, भारत के governor general Lord William Bentinck ने सती प्रथा को समाप्त करने हेतु किस वर्ष में कानून पारित किया था? तो आपको बताना है दोस्तों यहाँ पर। तो यहाँ पर दोस्तों राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी, अठारह सौ उनतीस में। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो सौ पाँच है दोस्तों, जॉन मार्ले द्वारा तैयार किया गया मार्ले मिंटो सुधार निम्नलिखित में से किस वर्ष में अधिनियमित किया गया? तो राइट जवाब बनेगा दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन नंबर दो सौ पाँच का ऑप्शन ए, उन्नीस सौ नौ में, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो सौ छः है दोस्तों, स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय व अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? इनमें से आपको बताना है। तो राइट जवाब बनेगा दोस्तों यहाँ पर option A, Chakravarti Rajagopalachari, option A सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो सौ सात है, किसने बंगाल में स्थायी उपनिवेश की शुरुआत की? तो सही जवाब बनेगा दोस्तों ऑप्शन डी, लॉर्ड कॉर्नवालिस इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो सौ आठ है, चक्रवर्ती राजगोपालाचारी से पूर्व भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए, लॉर्ड माउंटबेटन, इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो सौ नौ है दोस्तों यहाँ पर, जनवरी अठारह सौ अट्ठावन में लॉर्ड कैनिंग, यहाँ पे आपको फिल करना है, तक चले गए और दिल्ली डिवीजन को छोड़कर उत्तरी पश्चिमी प्रांत का गठन किया। तो कहाँ पर किया था? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, इलाहाबाद इसका सही जवाब बनेगा दोस्तों।
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 210 है दोस्तों, भारत में किस गवर्नर जनरल को स्थानीय स्वशासन का पिता कहा जाता है? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन डी लॉर्ड रिपन, इसका सही जवाब हो जाएगा। भारत में स्थानीय स्वशासन की शुरुआत अठारह सौ बयासी ईस्वी में लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में हुई थी दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 211 है, लॉर्ड डलहौजी की विलय नीति, ध्यान रखिएगा विलय नीति का प्रथम शिकार निम्न में से कौन हुआ था? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सतारा, इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 212 है, लॉर्ड डलहौजी ने अवध को कब कब्जे में लिया? आपको बताना है दोस्तों। तो राइट जवाब यहाँ पर बनेगा ऑप्शन बी अठारह सौ छप्पन में इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 213 है, सिविल सेवा किसके शासनकाल में प्रारंभ की गई थी? तो सिविल सेवा किसके शासनकाल में प्रारंभ की गई थी दोस्तों? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी लॉर्ड कॉर्नवालिस के शासनकाल में प्रारंभ की गई थी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला है समाचार पत्र और पुस्तक से संबंधित क्वेश्चन नंबर 214, लंदन से इंडियन सोशियोलॉजिस्ट का प्रकाशन किसने किया? तो यहाँ पर राइट आंसर बनेगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 215 है, गुरमुखी कागज स्वदेश सेवक के नाम से प्रचलित था, जिसमें सामाजिक सुधार का समर्थन किया जाता था और साथ ही भारतीय सैनिकों ने अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह करने की मांग की गई थी, को स्वतंत्रता संग्राम के दौरान वैंकूवर से किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता था? तो राइट जवाब बनेगा दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन ए जी डी कुमार द्वारा प्रकाशित किया जाता था। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 216 है, अठारह सौ इक्यासी में केसरी अखबार की स्थापना किसने की थी? तो राइट आंसर बनेगा दोस्तों ऑप्शन डी बाल गंगाधर तिलक, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 217 है, निम्नलिखित में से कौन से राष्ट्रीय नेता poverty and un British rule in India के लेखक हैं? महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी दादा भाई नौरोजी, इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 218 है, हिंद स्वराज नामक पुस्तक की रचना किसने की? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी मोहनदास करमचंद गांधी, इस क्वेश्चन का सही जवाब बनेगा दोस्तों। जवाहरलाल नेहरू ने discovery of India, Subhash Chandra Bose Indian struggle, Dadabhai Naoroji poverty and un British rule in India, doctor Rajendra Prasad India divided, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 219 है, निम्नलिखित, निम्नलिखित में से किससे, किसने हिंद स्वराज पुस्तक लिखी? आपको बताना है दोस्तों। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी महात्मा गांधी, इस क्वेश्चन का सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 220 है, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा के रचयिता कौन थे? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मोहम्मद इकबाल, इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 221 है, डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है दोस्तों? तो राइट आंसर हो जाएगा option B Jawaharlal Nehru. Discovery of India Jawaharlal Nehru है, यंग इंडिया महात्मा गांधी, केसरी गीत रहस्य बाल गंगाधर तिलक, इंडियन स्ट्रगल सुभाष चंद्र बोस। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 222, निम्नांकित में से स्वतंत्र समाचार पत्र पत्रिका के संपादक कौन थे? तो राइट आंसर यहाँ पे आपको देना है दोस्तों।
तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी मोतीलाल नेहरू। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 223 है दोस्तों, प्रसिद्ध गीत सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा की रचना किसने की? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा ऑप्शन सी सर मोहम्मद इकबाल, इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 224 है, ए नेशन इन मेकिंग के लेखक कौन थे? तो राइट आंसर बनेगा option A Surendranath Banerjee, option A सही जवाब है। ए नेशन इन मेकिंग पुस्तक के लेखक सुरेंद्रनाथ बनर्जी हैं। बंगाली नामक पत्रिका का संपादन सुरेंद्र नाथ बनर्जी द्वारा किया जाता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 225 है, भारत में वंदे मातरम पत्रिका की स्थापना किसने की थी? तो राइट जवाब हो जाएगा यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन सी अरविंद घोष, इसका सही जवाब बनेगा दोस्तों। भारत में वंदे मातरम 1905 में अरबिंदो घोष द्वारा प्रकाशित एक अंग्रेजी भाषा का साप्ताहिक समाचार पत्र था। यह पहली बार 6 अगस्त 1905 को प्रकाशित हुआ। इसकी स्थापना बिपिन चंद्र पाल ने की थी। तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन सी यहाँ पर इस क्वेश्चन का सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 226 है, किसने अठारह सौ बासठ में इंदु प्रकाश का प्रकाशन किया? तो राइट आंसर बनेगा option A justice Ranade. Justice Ranade ने सन अठारह सौ बासठ में पत्रिका इंदु प्रकाश का प्रकाशन किया था। न्यायमूर्ति रानाडे एक ब्रिटिश काल के भारतीय न्यायाधीश, लेखक एवं समाज सुधारक थे। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला है, कथन, नारा और उपाधियों से संबंधित क्वेश्चन नंबर 227, प्रसिद्ध युद्ध का नारा चलो दिल्ली किसने दिया था? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा ऑप्शन बी सुभाष चंद्र बोस, यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 228 है, महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता कहकर संबोधित करने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? तो राइट जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी सुभाष चंद्र बोस, यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा। महात्मा गांधी को पहली बार सुभाष चंद्र बोस ने राष्ट्रपिता कहकर संबोधित किया था। उन्होंने जुलाई 1944 में रंगून रेडियो स्टेशन से एक संदेश प्रसारित करते हुए राष्ट्रपिता महात्मा गांधी कहा था, जबकि 12 अप्रैल 1919 को रविन्द्रनाथ टैगोर ने गांधी जी को महात्मा कहकर संबोधित किया था। ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 229 है, इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे दोस्तों इस क्वेश्चन का। तो दोस्तों यहाँ पर इस क्वेश्चन का सटीक ऑप्शन नहीं दिया गया है किसी भी ऑप्शन में। तो यहाँ पे इंकलाब जिंदाबाद शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग की यदि हम बात करें तो मोहम्मद इकबाल ने अपनी पुस्तक बांगे दर्रा में किया था और इस शब्द का प्रयोग भगत सिंह ने किया और इसे चर्चित बनाया था दोस्तों। तो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 230 है, देशबंधु किसे कहा जाता था? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी चित्तरंजन दास को देशबंधु के नाम से जाना जाता था। तो देशबंधु चित्तरंजन दास को कहा जाता है। देशबंधु चित्तरंजन, चित्तरंजन दास द्वारा दास सुभाष चंद्र बोस के राजनीतिक गुरु थे दोस्तों, आप लोग ध्यान रखिएगा।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 231, भारत में भारत कोकिला के नाम से किसे जाना जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सरोजिनी नायडू, यहाँ पर राइट आंसर बनेगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 232 है दोस्तों, निम्नलिखित में से किसको लोकनायक के रूप में जाना जाता था? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जयप्रकाश नारायण, इस क्वेश्चन का सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 233 है, इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया? तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी भगत सिंह, इसका सही जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, इंकलाब जिंदाबाद भगत सिंह और दिल्ली चलो जय हिंद सुभाष चंद्र बोस ने दिया और पूर्ण स्वराज जवाहरलाल नेहरू। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 234 है, किस स्वतंत्रता सेनानी ने महात्मा गांधी को पहली बार राष्ट्रपिता कहकर संबोधित किया था? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी सुभाष चंद्र बोस, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 235 है, किस स्वतंत्रता सेनानी को लोकनायक की मानद उपाधि दी गई? तो राइट आंसर बनेगा यहाँ पे दोस्तों इस क्वेश्चन का option C Bal Gangadhar Tilak, right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 236 है, गांधी जी ने रविन्द्रनाथ टैगोर को प्रेस से क्या उपाधि दी? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, गुरुदेव की उपाधि दी थी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अगला है, ब्रिटिश कालीन स्थापत्य से संबंधित 237, ऐतिहासिक विक्टोरिया पार्क जिसे अब जंग आज़ादी पार्क का नाम दिया गया है, कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर आपको बताना है दोस्तों, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी मेरठ में स्थित है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 238 है, नई दिल्ली का मुख्य वास्तुविद एवं डिजाइनर कौन था? तो राइट आंसर बनेगा यहाँ पे दोस्तों option A Edwin Lutyens, option A right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला है दो सौ उनतालीस है, अवध के निम्नलिखित में से किस नवाब ने लखनऊ में बड़ा इमामबाड़ा बनवाया? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा आसफ उद्दौला, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट जवाब बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 240 है, इतिहास विविध से संबंधित। क्वेश्चन नंबर 240, सरकार ने निम्नलिखित में से किस अधिनियम के कारण बंबई से सिंध प्रांत का निर्माण हुआ? तो राइट जवाब बनेगा दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन डी भारत सरकार अधिनियम 1935। भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा बंबई से सिंध प्रांत का निर्माण 1937 में हुआ और इस अधिनियम के द्वारा बर्मा को भारत से पूर्णतः अलग कर दिया गया था। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 241 है, राष्ट्रवाद की पहली स्पष्ट अभिव्यक्ति निम्नलिखित में से किस क्रांति के साथ हुई? तो राइट जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी फ्रांसीसी क्रांति, फ्रांसीसी क्रांति यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। राष्ट्रवाद की पहली स्पष्ट अभिव्यक्ति अठारह माफ कीजिएगा सत्रह सौ नवासी में फ्रांसीसी क्रांति के साथ हुई थी। फ्रांसीसी क्रांति के बाद फ्रांस के साथ साथ विश्व में राजनैतिक और संवैधानिक परिवर्तनों की शुरुआत हो गई। इस क्रांति का नारा था स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व। ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 242 है। दोस्तों यहाँ पर हम इस क्वेश्चन को स्किप कर रहे हैं, इसका प्रिंट प्रॉपर नहीं है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 243 है, निम्न का मिलान करें। दिए गए ऑप्शंस में से आपको सटीक मिलान करना है दोस्तों यहाँ पर। तो यहाँ पे दोस्तों राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी, ए का टू, बी का वन, सी का थ्री, डी का फोर राइट आंसर हो जाएगा।
पहला दिया गया है यहाँ पे इंडियन नेशनल आर्मी, 1943 में इसकी स्थापना होती है और इसके संस्थापक रास बिहारी बोस एवं सुभाष चंद्र बोस हैं। तो इसका मिलान हो जाएगा सुभाष चंद्र बोस से, सेकंड से मिलान हो जाएगा। ऑप्शन बी में है गदर पार्टी, और गदर पार्टी की स्थापना 1913 में लाला हरदयाल एवं सोहन सिंह भागना के द्वारा होती है। तो ऑप्शन फर्स्ट से इसका मिलान हो जाएगा। ऑप्शन सी है मित्र मेला, तो मित्र मेला 1899 विनायक दामोदर सावरकर से मिलान हो जाएगा थर्ड ऑप्शन से। ऑप्शन डी है home rule league 1916 Annie Besant, option four से मिलान हो जाएगा दोस्तों। तो राइट आंसर ऑप्शन बी होगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 244 है, निम्नलिखित में लिखित किस क्रम में भारत आए? निम्नलिखित किस क्रम में भारत आए आपको बताना है। फर्स्ट दिया गया है टॉमस रो, सेकंड है फाहियान और थर्ड है ह्वेनसांग। तो यहाँ पर आपको क्रम में बताना है दोस्तों। तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन बी फाहियान सबसे पहले आएगा, उसके बाद में टॉमस रो और उसके बाद ह्वेनसांग। तो ऑप्शन बी यहाँ पर राइट जवाब बनेगा। माफ कीजिएगा, यहाँ पर राइट आंसर जो होगा ऑप्शन सी होगा, सेकंड फाहियान हो जाएगा, उसके बाद ह्वेनसांग होगा, टॉमस रो होगा यहाँ पे दोस्तों। फाहियान 399 से 414 ईस्वी में चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के शासनकाल में, और ह्वेनसांग की बात करें तो 629 से 645 ईस्वी हर्षवर्धन के कार्यकाल में, और टॉमस रो, टॉमस रो 1615 से सोलह सौ सोलह सौ उन्नीस ईस्वी जहांगीर के शासनकाल में। तो ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 245 है, इनमें से किसे भारत के ग्रैंड ओल्ड मैन के नाम से जाना जाता है? तो राइट आंसर यहाँ पे बनेगा ऑप्शन ए दादा भाई नौरोजी, इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 246 है, निम्न में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है आपको बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इसका सही जवाब हो जाएगा 1709 औरंगजेब की मृत्यु, ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। और औरंगजेब की मृत्यु 1707 में हुई थी दोस्तों, 1707 ईस्वी में हुई। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 247 है, भारत में शासन करने वाले दिए गए शासकों का कालक्रमानुसार सही क्रम क्या है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर, फोर्थ, थर्ड, फर्स्ट और सेकेंड, यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 248 है, एशिया का सबसे बड़ा मसाला बाजार निम्नलिखित में से किसे माना जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए खारी बावली, नई दिल्ली। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 249 है, निम्नलिखित घटनाओं का सही क्रम क्या है? तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन, तो यहाँ पर दोस्तों इस क्वेश्चन का सही क्रम बनेगा इल्बर्ट बिल की यदि हम बात करें तो 2 फरवरी अठारह सौ तिरासी ईस्वी में, मार्ले मिंटो सुधार 1909 ईस्वी में, मार्च उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में रॉलेट एक्ट लागू हुआ दोस्तों। गांधी इरविन समझौता पाँच फरवरी पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस ईस्वी को। तो यहाँ पर सही उत्तर की यदि हम बात करें दोस्तों तो यहाँ पर सही उत्तर बनेगा फोर्थ, थर्ड, फर्स्ट और सेकंड, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे। तो फोर्थ, थर्ड, फर्स्ट, सेकंड सही जवाब होगा दोस्तों, जो कि विकल्प में सटीक नहीं दिया गया है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 250 है। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान 1932 में ग्रेट ब्रिटेन के किस प्रधानमंत्री ने सांप्रदायिक पुरस्कार की घोषणा की थी? तो राइट आंसर हो जाएगा option D, James Ramsay MacDonald. इस क्वेश्चन का सही जवाब बनेगा दोस्तों। दोस्तों यदि आपको क्लास पसंद आ रही तो क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करते रहिए दोस्तों। आप लोग दोस्तों आज के इस क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, धन्यवाद।